Hello everyone guys, how are you? So आज अपन लोग डिस्कस करेंगे unit digit of a number. Unit digit of a number पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है। क्वेश्चंस का फॉर्म ये होता है, find the unit digit of P की पावर एन, पी की पावर एन। तो आपको मैं सिंपल से बेसिक बता देता हूँ इसका। देखिए, any number ending with one raised to the power natural number would always end with 1. Agreed. For example, I say 21 की power 39. Guys, it is going to end with 1 because 21 into 21 into 21 into 21 39 times is 1 into 1 into 1 into 1 39 times. It, it is going to end with 1, right? Similarly, any number ending with 6 raised to the power natural would always end with 6, है ना? Also, any number ending with 5 raised to the power natural number would end with 5, and any number ending with 0 raised to the power natural would always end with 0, uh, <laughs> would always end with 0. तो ये चार चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है। बट एक बहुत बड़ा ब्रह्म ज्ञान दे रहा हूँ, any number ending with 76 raised to the power natural would always end with 76. ध्यान रखना है, एसएससी, बैंक पीओ, CSAT, कोई भी पेपर के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट तथ्य है। Similarly, any number ending with 25 raised to the power natural would end with 25. ये सिंपल सा नॉलेज है जो कई बार किसी पेपर में काम आ जाएगी, पर we have to work on these, खासकर aspect number 1 and aspect number 2। Alright, so कभी भी आपका कोई भी ऑड नंबर आ जाए और उसके ऊपर पावर हो, फॉर एग्जांपल आई से 87 की पावर 50 का यूनिट डिजिट क्या होगा। So it's a odd number ending with 7, right. So तुम 87 मत देखो, सिर्फ 7 देखो। तो दिस इज 7 की पावर 50 के यूनिट डिजिट पे क्या होगा। सो, एक सिंपल सा लॉजिक है, 7 7 ज़ा 9, राइट। देखो 7 7 ज़ा, मैं लिख के देख रहा हूँ, 7 7 ज़ा 9, राइट, इंटू 7 कर लीजिए और राइट, 9 इंटू 7, 7 7 ज़ा 49 है तो यूनिट डिजिट 9 बोला, 9 इंटू 7 63, यूनिट डिजिट 3 आ जाएगी, एंड इंटू 7 अगेन, तो तुम खुद देख लो 3 into 7 is 21, unit digit 1 आ जाएगा। सो, कभी भी तुम्हें ऑड नंबर की पावर आ जाए तो 1 बनाना है, लिख के ले लो, या सेकंड स्टेप में बनेगा या फोर्थ स्टेप में बनेगा, राइट। सो इस केस में मैं लिख सकता हूँ 87 की power 4 gives you 1 at unit place.
87 की पावर 4 gives you 1 at unit place, और 87 की power 4 raised to the power 12 would give you any number ending with 1 raised to the power 12। क्यों 12? बिकॉज हमने 50 तक जाना है। सो 87 की पावर 48 गिव्स यू 1। क्यों? Any number ending with 1 raised to the power natural number is 1। ये फायदा हो गया, राइट। सो बहुत सारे टीचर साइक्लिसिटी से करते हैं, साइक्लिसिटी कुछ नहीं है, 1 बनाने को और नंबर में 1 बनाने को साइक्लिसिटी बोलते हैं। सो 7 की साइक्लिसिटी 4 है, मीनिंग नहीं 7 को 4 बार गुना करो 1 आ जाता है, ठीक है। सो अभी पहुंचा क्या, 87 की पावर 48 और 87 की पावर 2 पावर्स बची हैं। सो 1 इंटू 87 की पावर 2 में सेवन सेवन ज़ा नाइन, वन नाइन ज़ा नाइन। सो 87 की पावर 50 की यूनिट डिजिट है 9। If you are good with this method you can manually solve the questions, right. So odd number में क्या बनना है, ऑड नंबर यहाँ पे है तो 1 बनाना है। ऑलराइट, सिमिलरली एक और हम चेक करके देखते हैं। I say what is the unit digit of 73 की पावर 1024। फिर से ऑड है सर 3, 3 थ्री ज़ा नाइन, नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, सेवन, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, राइट। तो 4 बार गुना करने से आपका 1 यूनिट प्लेस पे आ जाता है। Now second thing, 1024 is a multiple of 4। So if 73 की पावर 4 गिव्स यू 1 at unit place, 73 की पावर 4 के also gives you 1 at unit place, and then 1042 is a multiple of 4, तो अपन डायरेक्टली लिख सकते हैं 73 की power 1024 also gives you 1 at unit place and done, right. So बहुत इजीली ये सॉल्व हो जाता है। सो 3 की पावर विद 3, एंडिंग विद 3 चेक कर लिया, एंडिंग विद 7 चेक कर लिया, एंडिंग विद 1 की, एंडिंग विद 1 तो अपने को पता ही है। एंडिंग विद 9 की बात करें तो हमेशा ध्यान में रखना, any number ending with 9 raised to the power even number ends with 1, and any number ending with 9 raised to the power odd ends with 9। ये दो फैक्ट आपने हमेशा ध्यान रखने हैं। अब बात आती है इवन नंबर की। अगर कभी भी आपका इवन नंबर आ जाए, सो आई से 82 की पावर let is be 1047, इसके यूनिट प्लेस पे क्या होगा? जब भी इवन इंडेक्स आता है तो हमें क्या बनाना है, 6। तो 82 नहीं कंसिडर करना, सिर्फ 2 कंसिडर करो। 2 टू ज़ा 4, 4 टू ज़ा 8, 8 टू ज़ा 16 which is 6। So 82 की power 4 gives you 6 at unit place. Now a multiple of 6 less than 1047 is 82 की power 1044 gives you 6 at unit place. 1044 is a multiple of 4 because last two digits are exactly divisible by 4. तो बचा क्या, 82 की पावर 1044 into 82 की power 3 gives you 6, and 82 की power 3, 2 2 is 4, 4 2 is 8, 6 into 8 comes out to be 8 in the unit place. तो इसको लोग साइक्लिसिटी बोल देते हैं, ठीक है। सो देखो सोचने की बात, any number ending with two raise to the power four k ends with 6, any number ending with 2 raised to the power 4k plus 1 would end with 2, any number ending with 2 की power 4k plus 2 would end with 4 in the unit place, 2 की power 4k plus 3 ends with 8 in the unit place. तो आप डायरेक्टली ये भी चेक कर सकते हो, this is 4k plus 3, 4 से डिवाइड होकर 3 रिमाइंडर देता है, तो डायरेक्टली ही आप लिख सकते हो it would end with 8, right. अब आप अपने आप इसको प्रैक्टिस कर लीजिए, बट एक और रिजल्ट लिखवा रहा हूँ, बहुत फ़ायदा देगा। Any number ending with 4 raise to the power even ends with 6, any number ending with 4 raise to the power odd ends with 4। ये ध्यान रखिएगा, बहुत ईजिली 4 वाला और एंडिंग विद 9 वाला सॉल्व हो जाता है। सो, आशा करता हूँ आपको मज़ा आया होगा, पसंद आया होगा। दोबारा मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।